Hello everyone, welcome to my channel in study for you. Last video में हमने बात करी थी कि Communicable डिसीज़ आखिर होता क्या है, प्लस में मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होंगे, कैसे ये ट्रांसमिट होते हैं, और हमने पढ़ा था कि वो कौन-कौन से कॉमन सिम्टम्स होते हैं जो कम्युनिकेबल डिसीज़ में सेम होते हैं। अब हम पढ़ेंगे कौन-कौन से स्टेजेस होते हैं कम्युनिकेबल डिसीज़ के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्या है कि देयर आर फोर वेज, यहाँ पर जो है फोर वेज होते हैं जिनके थ्रू जो डिसीज़ हैं वो स्प्रेड होती हैं। और उसके बाद है after that entry of germ human body there are three distinct stages which are given below. यानी कि जब कोई जर्म्स या बैक्टीरियाज वायरस किसी ह्यूमन बॉडी के अंदर एंटर करते हैं तो उस टाइम पे हमें क्या-क्या स्टेजेस देखने को मिलती हैं। तो फर्स्ट है इंक्यूबेशन पीरियड। इंक्यूबेशन पीरियड वो होता है जिस टाइम पे जर्म हमारी बॉडी में एंटर करते हैं। It is a interval from the time the germs enter body and appearance of actual symptom. यानी कि जब जर्म हमारी बॉडी में एंटर करते हैं और हमारी बॉडी में एक सिम्टम शो होते हैं। नेक्स्ट है क्या, एक्टिव डेमोन्स्ट्रेबल पीरियड। यानी ये वो पीरियड होता है जिस टाइम पे जर्म, देखो हमारे बॉडी में एंटर तो पहले ही कर गया होता है, अभी क्या होता है कि वो धीरे धीरे हमारी बॉडी में कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स शो करता है, कुछ सिम्टम्स शो करता है, जिसकी वजह से हम और ज़्यादा बीमार होने लगते हैं और उस टाइम पे हम ये देख पाते हैं कि एक्चुअल में ये कौन सी डिसीज़ है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, at this stage characteristic symptom appear and the patient become definitely sick. यहाँ पर क्या होता है कि कैरेक्टरिस्टिक्स सिम्टम शो होते हैं और प्लस में जो पेशेंट होता है वो ज़रूर बीमार होता है। यहाँ पर क्या है, generally the duration of the infection disease is short. यहाँ पर क्या होता है कि जो ड्यूरेशन होती है ना वो क्या होती है, शॉर्ट होती है, पर एक ट्यूबरकुलोसिस को छोड़कर, ये एक एक्सेप्शन केस है। During the period the patient feel headache. यहाँ पर जो पेशेंट होता है उसको फील होता है हेडेक, सर में दर्द, पेन, फीवर, डिजीनेस। डिजीनेस मतलब होता है चक्कर आना, irritation, red, redness and a cough, coughing, खांसी वगैरह भी उसको फील होती है। नेक्स्ट है डिक्लाइनिंग पीरियड। डिक्लाइनिंग पीरियड वो पीरियड होता है जिस टाइम पे वो थोड़ा-थोड़ा रिकवर हो रहा होता है, उसकी बॉडी धीरे-धीरे खुद को रिकवर कर रही होती है और वो थोड़ा सा रिलीफ फील करता है, यानी कि जो सिम्टम है वो धीरे-धीरे जा रहे होते हैं, ख़त्म हो रहे होते हैं। तो at this stage the symptom of disease are reduce slowly and patient get some relief, right. यहाँ पे क्या है, सिम्टम ऑफ डिसीज जो है वो रिड्यूस हो रहे होते हैं धीरे धीरे। रिड्यूस का मतलब क्या होता है, कम हो रहे होते हैं धीरे धीरे, और जो पेशेंट है वो खुद को रिलीफ फील करता है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है कॉन्वलेसेंट पीरियड। ये कौन सा पीरियड होता है? यहाँ पर जो उसकी बॉडी है वो धीरे धीरे खुद को रिकवर कर रही होती है। यहाँ पर तो सिर्फ साइन और सिम्टम्स कम होंगे, है ना, और यहाँ पर उसकी बॉडी खुद को धीरे धीरे रिकवर कर रही होती है। तो यहाँ पे क्या है, during this period recovery process at the work and the health of patient being to be get restored, यानी वो वापस से रिस्टोर्ड हो रहा होता है, वापस से उसकी बॉडी खुद को रिकवर कर रही होती है। नेक्स्ट यह है prevention. वो कौन कौन से prevention का मतलब होता है बचाव और control किस तरीके से हम कर सकते हैं कम्युनिकेबल डिसीज़ पे। तो यहाँ पर क्या है कि it is a many important that spread of infectious disease we check and control immediately, यानी कि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इन्फेक्शस डिसीज़ को चेक करना प्लस में उनको control करना जल्दी से। अगर देखो हम इसको control नहीं करेंगे तो ये इतना ज़्यादा डेंजरस हो सकता है कि किसी पर्सन की डेथ भी हो सकती है। तो यहाँ पर कुछ स्टेप्स हैं जिनके थ्रू हम control कर सकते हैं किसी भी कम्युनिकेबल डिसीज़ को। तो फर्स्ट वन है इंफॉर्मेशन ऑफ अथॉरिटी और नोटिफिकेशन। यहाँ पे क्या है कि the local authority, अच्छा इसके अंदर मेनली देखो क्या होता है, इंफॉर्मेशन ऑफ अथॉरिटी और नोटिफिकेशन, यानी कि अगर कोई बीमारी हमारे एरिया में है, कोई डिसीज़ हो रही है, तो हमें जैसे डब्ल्यू एच ओ, उनकी जो अथॉरिटी है उसको इन्फॉर्म करना चाहिए कि हमारे एरिया में ये वाली डिसीज़ बहुत ज़्यादा अमाउंट में हो रही है और इसके लिए क्या prevention हो सकते हैं ताकि और लोग अलर्ट हो जाएं, तो हमें उनको इन्फॉर्म करना चाहिए। और वो क्या करते हैं, बहुत इमीडिएटली रिस्पॉन्स देते हैं, ताकि आपने देखा होगा कई बारी जब मॉस्किटोज मलेरिया बहुत ज़्यादा अमाउंट में फैलने लगता है तो एरिया में बहुत ज़्यादा जो इसकी मेडिसिन होती है उसके छिड़काव किए जाते हैं, स्प्रेड किया जाता है ताकि वो control हो सके, राइट। तो यहाँ पर क्या है, the local authority should at once contacted and inform by the occurrence of any case infected disease, यानी कि हमें उनको इन्फॉर्म करना चाहिए कि किस तरीके से डिसीज़ आकर हो रही है ताकि वो उसके prevention के लिए कोई स्टेप ले सके। The health authorities, the health authorities will take will take immediate step, check the spread of this disease and community and notify its consequence. यानी कि किस तरीके से, मतलब वो अगर आप उसको इन्फॉर्मेशन देंगे तो वो क्या करेंगे, इस चीज़ को चेक करेंगे, प्लस में आपको नोटिफाई करेंगे, ऑल ओवर जो आपके एरिया में लोग हैं उनको इन्फॉर्म करेंगे कि ये जो डिसीज़ है किस तरीके से स्प्रेड हो रही है, इससे कैसे आप बच सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर रहेंगी। नेक्स्ट है isolate, isolation of the patient, यानी कि यहाँ पर अगर कोई पेशेंट बीमार हो गया है तो उसको आइसोलेट करना ज़रूरी है। आइसोलेट का मतलब क्या होता है कि एक घर के अंदर अगर कोई उनका दूसरा रूम है वहाँ पर उस पेशेंट को अलग रखा जाता है, उसका खाना पीना रहना वो सारी चीज़ें अलग कमरे में होती हैं बाकी मेंबर्स से अलग, ताकि वो जो डिसीज़ है वो बाकी लोगों को स्प्रेड ना हो पाए। और यहाँ पर क्या है कि there are patient may be isolate in separate room, यहाँ पर आप पेशेंट को सेपरेट रूम में आइसोलेट करते हैं away from the member of this family, इस फैमिली के मेंबर से दूर। और यहाँ पे बोल रहा है अगर उनके पास कोई सेपरेट रूम नहीं है तो हम उसको आइसोलेट करते हैं किसी हॉस्पिटल के अंदर, उसके किसी वार्ड के अंदर उनको आइसोलेट कर देते हैं।
नेक्स्ट है डिसइंफेक्शन। डिसइंफेक्शन में क्या आता है कि अगर कोई पेशेंट जब ठीक हो जाता है तो उस टाइम पे हम क्या करते हैं, उसके जो आ, क्या कहते हैं क्लॉथ होते हैं, उनका जो आ, मतलब रूम होता है और जो कपड़े होते हैं उन सभी को डिसइंफेक्शन करते हैं। अगर हम उसको डिसइंफेक्शन नहीं करते हैं तो क्या होता है, कुछ टाइम बाद वो डिसीज़ वापस से फैमिली मेम्बर्स में स्प्रेड हो सकती है। तो ये रहेगा डिसइंफेक्शन। नेक्स्ट क्या है यहाँ पर, good hygiene and sanitary practice, यानी कि अगर कोई इंसान, देखो हर किसी को अपनी पर्सनल हाइजीन का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर वो पर्सनल हाइजीन का ध्यान ऑलरेडी रखेंगे तो उनके जो बीमार होने के चांसेस हैं वो कम होते हैं, ठीक है। The next important step prevention of control disease is personal cleanliness, ठीक है, इसमें यही चीज़ है। नेक्स्ट है इम्यूनाइजेशन। इम्यूनाइजेशन होता है इम्यून जो पावर है उसको इंक्रीज़ करना। कई बार क्या होता है कि डिसीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ने के कारण हम क्या करते हैं, उसको एक डोज दिलवाते हैं या फिर जो वैक्सीन्स होते हैं वो प्रोवाइड करवाए जाते हैं ताकि जो उस इंसान की इम्यूनिटी है उसको वापस से बूस्ट करा जाए और वो इंसान वापस से रिकवर हो सके। तो यहाँ पर यही रहेगा। नेक्स्ट है सेग्रीगेशन। सेग्रीगेशन में वही था कि जो इंसान है, पेशेंट है, उसको अलग रखा जाता है। सेग्रीगेशन का मतलब अलग करना ही होता है। नेक्स्ट है क्वारंटीन। क्वारंटीन में क्या आता है, the person should be isolate to prevent the spread of infection. यहाँ पर एक किसी इंसान को अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको क्वारंटीन करा जाता है और वहाँ पर उसको टाइम टू टाइम ऑब्जर्व करा जाता है कि कब उसमें रिकवरनेस आ रही है, कब उसको प्रॉब्लम हो रही है, उसके ऊपर प्रॉपर ध्यान दिया जाता है। तो the person should be isolate to prevent the spread of infection until the incubation period of the particular disease expire. उसको जब तक क्वारंटीन करा जाता है जब तक वो डिसीज़ स्प्रेड कम ना हो जाए, क्योंकि देखो हर एक डिसीज़ का एक टाइम पीरियड होता है कि इतने से इतने टाइम में डिसीज़ कंप्लीट हो जाएगी, है ना। तो उस टाइम पीरियड तक उसको क्वारंटीन करके रखा जाता है और इन केस अगर वो जब तक डिसीज़ एक्सपायर ना हो, मतलब जितना टाइम पीरियड था वो कंप्लीट हो गया पर वो इंसान रिकवर नहीं हुआ, तो उसको फिर से वापस से क्वारंटीन किया जाता है। यहाँ पर पर्सन को टाइम टू टाइम ऑब्जर्व करा जाता है। देखो लिखा हुआ है during the period the person should be kept under observation. यहाँ पर इंसान को ऑब्जर्वेशन के अंदर रखा जाता है, उसका ध्यान रखा जाता है कि कब उसको किस चीज़ की ज़रूरत है और कब वो रिकवर कर रहा है, ठीक है। तो ये सारे स्टेप्स हो गए। इसी के साथ ही हमारे टॉपिक कंप्लीट होता है। आई होप आपको ये सारी वीडियोस हेल्पफुल लगी होंगी। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में।